नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने का आपके पास ये आखिरी मौका है। पिछले दो साल की अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं करी है फाइनेंशियल ईयर 21-22 की और फाइनेंशियल ईयर 22-23 की, स्पेसिफिकली पर बात करें पहले फाइनेंशियल ईयर 21-22 की, अगर आपने अभी तक ITR फाइल नहीं करी है तो आपके पास एक ऑप्शन है ITR U. ITR U आप फाइल कर सकते हो इकतीस मार्च 2024 से पहले पहले। अगर इकतीस मार्च 2024 तक आप फाइनेंशियल ईयर 21-22 की ITR टू फाइल नहीं करते हो तो इसके बाद आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं रहेगा फाइनेंशियल ईयर 21-22 की ITR फाइल करने का। दोस्तों, अब जब आप इक्कीस बाईस की ITR फाइल करोगे तो आपका जो भी टैक्स लायबिलिटी बन रही होगी उस पर फिफ्टी परसेंट एडिशनल टैक्स आपको देना होगा। उसके बाद आप आपकी ITR U फाइल कर पाओगे। हाँ, आपकी इनकम अगर टैक्स स्लैब से कम आ रही है, टैक्स स्लैब से ऑलरेडी कम है, उस केस में आपका टैक्स बच सकता है, एडिशनल टैक्स आपको नहीं देना पड़े। बट लास्ट डेट जो है वो इकतीस मार्च 2024 है। दूसरा आपको यह भी ध्यान रखना है, ITR U में आप किसी प्रकार का कोई रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हो। अब बात करें फाइनेंशियल ईयर 22-23 की, जो अभी कुछ ही महीनों पहले, 11 महीने पहले खत्म हुआ था। अभी तक लोगों को लग रहा था कि बिलेटेड रिटर्न के साथ हम शायद इकतीस मार्च 2024 तक भी रिटर्न भर सकते हैं, तो बिलेटेड रिटर्न का टाइम भी फाइनेंशियल ईयर 22-23 के लिए जा चुका है। ओनली ऑप्शन जो लेफ्ट है फाइनेंशियल ईयर 22-23 के लिए वो भी ITR U का ही ऑप्शन लेफ्ट है। तो अगर आप 22-23 की रिटर्न अभी तक नहीं भरी है तो आप ITR U फाइल कर सकते हो। ITR U भी एक रिटर्न ही है, रिटर्न ही मानी जाएगी। इन फ्यूचर अगर आप वीजा अप्लाई करते हो, आप लोन अप्लाई करते हो, तो बिल्कुल ITR U को आप काम में ले सकते हो दोस्तों। तो इकतीस मार्च 2024 तक आप फाइल करें 22-23 की ITR U for financial year 22-23। इस केस में आपको 25% एडिशनल टैक्स लगने वाला है। हाँ, फाइनेंशियल ईयर 22-23 की ITR U आप इकतीस मार्च 25 तक भी भर सकते हो, लेकिन उस केस में आपके फिर 50% एडिशनल टैक्स लगेगा दोस्तों। ये चीज का आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है। तो अभी भी आपके पास एक मौका बचा है आपकी ITR फाइल करने का। ITR काफी जगह पे काम आती है दोस्तों। फ्यूचर में जब आप किसी प्रकार का कोई इंश्योरेंस, टर्म इंश्योरेंस लेने जाओगे, वीजा अप्लाई करोगे, लोन अप्लाई करोगे, और भी काफी सारी ऐसी जगह है जहां पे आपसे ITR मांगा जा सकता है दोस्तों। इसलिए ITR भरना बेहद बेहद इंपॉर्टेंट है। और अगर आपकी टैक्सेबल लिमिट से ऊपर आपकी इनकम थी तब तो आपको 100% मैंडेटरी है कि आप ITR भरो। अदरवाइज इन फ्यूचर अगर डिपार्टमेंट का नोटिस आता है उस समय आपको हेवी पेनल्टी, हेवी इंटरेस्ट और हेवी टैक्स से गुजरना पड़ सकता है दोस्तों। अगर आपको ये video पसंद आया हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो video को पस-, video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नई video में नई जानकारी के साथ। अब तक थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।